दोस्तों अगर आपको माइगरेन या भारी सरदर्द की समश्या है तो आज हम यहां कुछ घरेलो उपचार बता रहे हैं अगर आप उसे फोलो करते हैं तो कुछी दिन में आपके माइगरेन या सरदर्द की समश्या खतम हो सकती है आईए जानते हैं माइगरेन के कुछ मुख्य कारण सबसे पहले तो अधिक टेंशन लेना बहुत तेज प्रकाश में रहना या तेज लाइट में सोना खाने पीने की आदतों में संतुलन नहीं होना नेंद का परियाप ना लेना अधिक शोट सराबे वाले इस्थान पर रहना नशिली या दुमप्रान वाली वस्तुओं का सेवन करना कुछ केस में हर्मोनल बदलाव के कारण भी माइगरेन की शमश्या स्टार्ट हो जाती है उपचार के लिए आपको कुछ बातों का द्यान रखना होगा तनाव से बचने के लिए समय समय पर योग साधना करे और हर दिन अनुलों का अभ्यास करे समय समय पर अपनी नींद पूरी करे स्वासव को अधिक गहराई से लेने शुरू करे अपने खाने पिने की आदतों में सुधार करे अपने आहर में शक्कर या केफीन या फिर नमक की मातरा कम करे गरलो वज़ती में अगर आप घर पर ही कुछ उपाई करना चाहते हैं तो आप माइगरेन के लिए ये उपाई कर सकते हैं दोस्तों हम यहाँ एक गरलो उपाई बता रहे हैं इसे आप अपने घर पर ट्राइ कर सकते हैं माइगरेन के समश्या में अगर आप रात में 5-7 लोंग को अच्छे से क्रश कर ले और फिर एक ग्लास में हलका गुनगुना पानी ले और उसमें लोंग डालकर रात भर के लिए बिगो कर छोड़ दे सुबह इस पानी को हलका गर्म कीजिए और पी लीजिए कुछी दिनों में आपका सिरदर्द गायब हो जाएगा क्योंकि लोंग में दर्द निवारक गुन होता है और यह सिरदर्द के लिए और माइगरेन के लिए एक अच्छा उपाए है ऐसी जनकरी के लिए चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले धन्यवाद जय हिंद